हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो गया, final cut off, vacancy, normalization और नेक्स्ट स्टेनो वाला एग्जाम आपका एक एक्सपेक्टेड डेट कब तक आपका हो सकता है वो चीज़ है ना। ये आपके क्वेश्चंस हैं आज के, ठीक है। आजकल काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन से पूछ रहे हैं और हर किसी को पर्सनली जो है जवाब देना काफ़ी टाइम लग जाता है, तो इसलिए सोचा एक छोटी सी वीडियो बनाऊँ, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। ऑलरेडी इन टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी बहुत वीडियो यहाँ पे बना चुके हैं लोग और ठीक है, आपका स्टेनो वाले फील्ड में जो भी है या उनकी जो भी आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेकर जो भी वीडियो है फाइनल कट ऑफ को लेकर, तो वो ठीक ठाक यहाँ पे रहता है, है ना। क्योंकि जो इस फील्ड में वो अच्छे से इस चीज़ को बता सकता है, एनालिसिस कर सकता है कि इतना आपका कट ऑफ जाएगा। बाकी एक चैनल आरबी करके तो उनका भी ठीक तरह यहाँ पे रहता है एनालिसिस। तो ऑलरेडी इसके ऊपर आपको पता है कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ ये सभी चीज़ें लोगों ने बता दिया, उनमें से किसी की कट ऑफ के अंदर आपके मार्क्स पढ़ने, ठीक है। तो आप स्किल की प्रिपरेशन करो, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा, NORMALIZATION। NORMALIZATION अगर लास्ट लास्ट टाइम देखिए, ध्यान से सुनना, क्योंकि मैं यहाँ पे इस चीज़ को लिख के बताता तो थोड़ा और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाता, लेकिन थोड़ा जो लिखते हैं पैड वो ख़राब है, तो उस वजह से थोड़ा बोलने पे ज़्यादा यहाँ पे ध्यान देना है ना, जो चीज़ आपको बोली जा रही है। अगर यहाँ पे NORMALIZATION का देखिए, यहाँ पे थोड़ा इंपॉर्टेंट रोल लगता है इसमें, है ना, कि आपका कट ऑफ में चेंज आपका हो सकता है एक चीज़ से आपका NORMALIZATION। अगर आप लास्ट ईयर से कंपेरिजन करोगे तो लास्ट ईयर जैसे ईजी शिफ्ट है तो उसमें एक नंबर बढ़ा है और हार्ड शिफ्ट वालों को दस नंबर तक बढ़े, तो देखिए यहाँ पे नौ नंबर ऑलरेडी वो पर्सन आपसे आगे निकल गया। सेम चीज़ अगर यहाँ पे ऐसा कुछ होता है कि NORMALIZATION अगर ज़्यादा मार्क्स का होगा तो कहीं ना कहीं कट ऑफ असर पड़ेगा, है ना। और NORMALIZATION वैसे कम से कम चार पाँच ऐसे नंबर का होता है तो ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, है ना। तो ऑलरेडी ये चीज़ थोड़ा रहता है। और क्वेश्चंस भी इस बार थोड़ा गलत है, कहीं शिफ्टों में दो क्वेश्चन गलत है, कहीं तीन है, तो वो चीज़ भी थोड़ा इंपॉर्टेंट लगता है कि वहाँ से भी थोड़ा नंबर कम या ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ डिपेंड करता है थोड़ा आपका रिजल्ट के ऊपर, है ना, जो आपका जल्दी ही देना चाहिए इन्हें, क्योंकि अगर इन्होंने स्किल की डेट दी है तो रिजल्ट भी मेरे को लगता है कि आपका दिसंबर पंद्रह से पहले ही, ठीक है, लास्ट तक तो ऐसा पॉसिबल नहीं कि पूरा दिसंबर के लास्ट में या फिर आपका ट्वेंटी के बाद दें, ठीक है। उम्मीद है कि पहले ही दे दें, क्योंकि आपका स्किल के अगर डेट दे दी तो ठीक है। टाइम बहुत कम है और जितने भी देखो काफ़ी जगह ऐसा हो रहा है कि कट ऑफ कम भी बताई जा रही है, काफ़ी ऐसा हो रहा है कट ऑफ ज़्यादा भी बताई जा रही है। अब इन कंफ्यूज यहाँ पे ज़्यादा लोग ये हैं कि कट ऑफ जहाँ पे ज़्यादा बताई जा रही है उनके मार्क्स उनसे कम है, और जहाँ पे कम बताई जा रही है उनके मार्क्स वहाँ पे ठीक है और उससे थोड़ा ज़्यादा ही है। तो कंफ्यूज हैं कि किसके हिसाब से प्रिपरेशन करें, मतलब कट ऑफ ज़्यादा जाएगी इस हिसाब से या फिर कट ऑफ ठीक है इस बार कम जाएगी। देखो दोनों ही अनएक्सपेक्टेड आपका रिजल्ट भी रहेगा, अनएक्सपेक्टेड इस बार एग्ज़ाम भी था, अनएक्सपेक्टेड इस बार कट ऑफ भी रहेगी, हर एक चीज़ अनएक्सपेक्टेड ही यहाँ पे चल रही है इस बार, ठीक है। तो आप ये नहीं कह सकते कि आपका स्कोर कम है तो आपका नहीं होगा, क्योंकि वैकेंसी ही तीन गुना है। अगर वैकेंसी में भी एक चीज़ आप देखोगे कि वैकेंसी जैसे SSC जीडी के तुरंत डबल हो गई वैकेंसी, तो आप देखो कि कहाँ चौबीस हज़ार से कहाँ वो वैकेंसी फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास हो गया। हो सकता है ये चीज़ स्टेनो में भी एक होप है कि यार स्टेनो में भी शायद वैकेंसी कम नहीं, यहाँ पे बढ़ने के ज़्यादा चांसेस हैं। अगर वैकेंसी बढ़ गई तो आपके जो कम स्कोर वाले हैं उनके चांस हो जाएंगे। उससे चीज़ ये होता है कि आपका कट ऑफ में भी चेंजेस देखने को मिलेगा, उसका फाइनल कट ऑफ भी रहेगा। इस बार एक चीज़ यहाँ पे रहेगा कि आपका NORMALIZATION के ऊपर थोड़ा बहुत अगर स्कोर आपका NORMALIZATION में सभी में बराबर बढ़ता है तो फिर यहाँ पे और कम बढ़ता है, मतलब आपका मैक्सिमम फाइव सिक्स मार्क्स बढ़ता है, तो फिर यहाँ पे चेंजेस ये देखने को मिलेगा कि जो आपका प्री और फाइनल के बीच में जो गैप रहता था आपका फिफ्टीन टू ट्वेंटी मार्क्स का, वो गैप अब फाइव टू टेन मार्क्स के आसपास रह जाएगा। तो प्री की कट ऑफ जो भी आपका रहेगा उस कट ऑफ से अगर आपके फाइव मार्क्स ज़्यादा हैं तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। एक जनरल अगर मैं बताऊँ कट ऑफ जो आपका ये एक्सपेक्टेड अगर मैं बात करूँ प्री के हिसाब से तो वन ट्वेंटी फाइव आप जनरल पे लेते हुए चलो। आप यहाँ पे आप प्लस थ्री माइनस थ्री करना है ना, क्योंकि कट ऑफ इसलिए कम बताया जा रहा है क्योंकि आपका वैकेंसी ज़्यादा है, तो प्री का तो हंड्रेड परसेंट कट ऑफ कम रखेंगे, है ना, ऐसा नहीं। अब वो डिपेंड करता है ज़्यादा रखने का, सिर्फ एक ही चांस है कि आपका NORMALIZATION अगर दस दस नंबर का होता है तो तभी आपका कट ऑफ ज़्यादा जा सकता है, लेकिन अगर NORMALIZATION ठीक रहता है उससे कम होता है तो आपका one twenty five plus three minus three. OBC वाले हर कैटेगरी वाले अप टू माइनस दो नम टू टू नंबर जो है आप करते हुए चलो, उस हिसाब से अपनी कट ऑफ आप देखो कि आपका आ रहा नहीं आ रहा। जनरल वालों को इसलिए बोल रहा हूँ कि आपका one twenty five plus three का मतलब है कि एक सौ बाईस के आसपास भी है तो भी आप स्किल की प्रिपरेशन करो, है ना। कम है नहीं है वो बाद में देखना आपका जब आपका रिजल्ट आएगा, है ना, उसके बाद आप डिसीजन लेना कि नहीं करना। लेकिन तब तक को तब तक तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्किल को ऐसे करना है ताकि आ, ये आपको लगना चाहिए कि हाँ भाई मेरा हो सकता है और मेरे को स्किल को मतलब सीरियस होके करना है और इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं देना। अगर ऑलरेडी इसमें से बहुत लोग ऐसे हैं जिनका लास्ट टाइम स्किल क्लियर भी था, ग्रेड डी का स्किल वो देने भी गए थे वो क्लियर भी था, तो उनको कॉन्फिडेंस होगा कि स्किल मैं निकाल लूँगा, तो कम टाइम देना स्किल में और अपनी अगली प्रिपरेशन भी थोड़ा ठीक ठाक लेते हुए चलना है ना, दोनों को मैनेज करना पड़ेगा, है ना, एक साथ। बाकी जिनको लगता है कि अच्छा स्कोर है तो वो तो अपना पूरा टाइम देना पड़ेगा उन्हें, है ना, आपका एट टू टेन आवर्स तो लगता ही है आपका कि ये देना चाहिए। आ, बाकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस बार वाला एग्ज़ाम और कट ऑफ मैं कहूँगा कि प्री का भी अनएक्सपेक्टेड रहेगा, मतलब ऐसा उम्मीद से कम ही मेरे को लगता है कि आएगा और फाइनल भी आपकी कम जाएगी। और अब एक और चीज़ पे डिपेंड करेगा आपका कट ऑफ, वो रहेगा स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट का लेवल कैसा रहता है, अगर लेवल ठीक ठाक रहता है तो शायद हो सकते हैं आधे लोग वहाँ बाहर हो जाएं, ठीक है। ग्रेड सी का अगर बात करें, देखो ग्रेड सी की अगर बात करें जनरल वाले तो वन फोर्टी के आसपास वाले तो हैं कि यार चांसेस हैं उनके। और ई डब्ल्यू एस की बात करें तो उनका भी चांस है वन थर्टी फाइव प्लस वाले और सी के हिसाब से, ठीक है। और डी के हिसाब से अगर बात करें तो वो तो आपका वन ट्वेंटी प्लस वाले जो भी है तो प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना है ना। तो बाकी ऐसा कुछ नहीं कि यहाँ पे जो चीज़ें बताई गई वही सच निकले या उसी के हिसाब से आपका फाइनल जाए। लेकिन यही है अपनी स्किल को अभी कंटिन्यू करना, जब तक आपका रिजल्ट नहीं आता तब तक के लिए कंटिन्यू करना। आपका स्कोर कम है फिर भी आपका करना पड़ेगा और ज़्यादा है तो तो करना ही पड़ेगा, है ना। तो कम वालों की ज़्यादा डाउट रहता है कि करें नहीं करें वाले, तो इतना स्कोर यानी 125 के आसपास स्कोर है कैटेगरी वाइज भी अगर बात करें, या उससे आपका थोड़ा बहुत कम भी है 120 का अदर कैटेगरी वाले, ठीक है। तो आप प्रिपरेशन करो स्किल की और लग जाओ, है ना, थोड़ा बहुत जब तक आपका रिजल्ट आता है। बाकी NORMALIZATION के डिपेंड करेगा, आपका प्री की कट ऑफ पे भी डिपेंड करेगा और बाद में आपका जो स्किल आता है उस पर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। लेकिन स्किल देने जाना जिनका भी 125 प्लस है और ठीक है 130 वाले तो और देना ही पड़ेगा, है ना। चलिए, कुछ डाउट होता है तो वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कमेंट में एक काम करना, अपना कैटेगरी और अपना स्कोर आप बताना कि इस कैटेगरी में, इस कैटेगरी से इतना स्कोर है, तो वहाँ पे यस या नो करके मैं रिप्लाई कर दूँगा, ठीक है। फिर भी यह है कि हाँ इतना टाइम नहीं मिल पाता या हर किसी को रिप्लाई करना, तो इसलिए जितना बताया गया उस पर अगर आपका स्कोर आसपास रहता है तो उतना आप करो। बाकी जितना भी, जितने भी लोगों ने कट ऑफ प्रेडिक्ट किया है उनके किसी के कट ऑफ में अगर आपका स्कोर आ रहा है तो आप प्रिपरेशन करो अभी फ़िलहाल, है ना। बाकी डिपेंड करता है, देखो मैं तो ये कहूँगा कि रिजल्ट पे काफ़ी हद तक डिपेंड करता है, आपका NORMALIZATION के ऊपर डिपेंड करता है और बाकी आपका स्किल टेस्ट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका फाइनल सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। और दूसरा चीज़ आपका कि स्किल में कितने लोग आप क्वालिफाई कर पाते हैं और कितने लोग बाहर जाते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ आपका प्रेडिक्ट से बाहर है, मतलब ये है कि आपका फाइनल अगर कोई कह रहा है कि मैं श्योरिटी हंड्रेड परसेंट कह रहा हूँ कि वन फोर्टी पे होगा, तो ये चीज़ थोड़ा गलत हो जाएगा, है ना। प्रेडिक्ट करना मुश्किल है, आपका वैकेंसीज भी तीन गुना है, बढ़ने के चांसेस भी हैं, आपका स्किल का भी नहीं पता कैसा आपका पूछा जाएगा और साथ में कितने लोग स्किल निकालते हैं वो चीज़ भी रहेगा। चलिए थोड़ा टाइम लिया उस चीज़ के लिए माफ़ी चाहते हैं, बट ये वीडियो व्यूज़ या उस लाइक के नहीं था, बट थोड़ा बहुत ये था कि कंफ्यूज थे काफ़ी लोग और डीमोटिवेट थे, क्योंकि जिनका स्कोर मॉक में 150 के आसपास था उनका इस बार 120 के आसपास रह गया, जिनका 140 था तो उनका तो और कम रह गया। तो ऐसा कुछ नहीं, लेवल ठीक था पेपर का और ठीक है, आ, सभी के स्कोर लगभग आसपास ही है, वन थर्टी फोर्टी के आसपास ज़्यादातर लोगों के हैं और, और काफ़ी लोगों के वन ट्वेंटी से थर्टी के बीच में है, ठीक है। तो स्कोर ये बढ़िया है, ऐसा कुछ नहीं कम स्कोर है। बाकी हाँ ये चीज़ आपको दिखेगा भी आ, कट ऑफ के ऊपर, है ना। चलिए फिर ऑल द बेस्ट. बाकी थोड़ा टाइम लिया उस चीज़ के लिए माफ़ी चाहते हैं। बाकी कोशिश करूँगा भाई जितना हो सके उतना हेल्प करने की, और पेपर का सॉल्व सॉल्यूशंस पेपर सॉल्व कराने में स्टार्ट कर दूँगा एक दो दिन से। आपका रीजनिंग, इंग्लिश और जीके का जो भी चीज़ें रही हैं वो चीज़ें भी थोड़ा डिस्कस कर लेना, एक बार देख लेना कि अदर शिफ्ट का अगर आपका एग्ज़ाम होता तो कितना चीज़ें वहाँ पे, कितना आपका मार्क्स आ पाता है ना, तो ये चीज़ थोड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर ऑल द बेस्ट सभी को, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। थोड़ा बहुत टाइम लिया उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ मैं, और वीडियो थोड़ा लेट आई और क्योंकि ऑलरेडी इतने चैनल हैं और सभी मतलब कहीं एक पे भी आपने अगर डेटा आपने दिया है तो वहीं पे ही, क्योंकि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ वही थोड़ा ठीक बता सकता है जिसके बाद डेटा ज़्यादा रहता है ना। तो ये चीज़ थोड़ा ठीक था, इसलिए थोड़ा एक्सपेक्टेड कट ऑफ आप नहीं बता सकते कुछ लोगों के मार्क्स से, तो क्योंकि उसके लिए डेटा ज़्यादा होना चाहिए और उसके एवरेज फिर आ, कितना एवरेज रहा, कितना सब्जेक्ट है, किस किस सब्जेक्ट में कितना एवरेज है, उस हिसाब से थोड़ा एक्सपेक्टेड कट ऑफ इंसान बता सकता है ना। फिर भी जितना लोगों ने बताया ठीक ठाक चल रहा है, और किसी का कम बताया, किसी ने ज़्यादा बताया, लेकिन ठीक है उसके बीच में आप लोगों का स्कोर है तो आप प्रिपरेशन करो स्किल की। बाकी मैं थोड़ा सा उसके बाद प्रिपरेशन को और ज़्यादा आपको बढ़ाना है आपका जब भी आपका रिजल्ट आता है ना, रिजल्ट की उम्मीद है थोड़ा जल्दी आ जाए। एक और पॉइंट यहाँ पे ट्वेंटी थ्री वाला एग्ज़ाम का काफ़ी लोग कह रहे हैं, ट्वेंटी थ्री वाला एग्ज़ाम देखो जहाँ पे आपका कैलेंडर में काफ़ी लोग कह रहे हैं कि अप्रैल ट्वेंटी थ्री दिया है, वो कैलेंडर आपको याद है शायद वो ट्वेंटी यही वाला एग्ज़ाम का कैलेंडर था जो आपका अप्रैल में होने वाला था, ठीक है। तो वहाँ पे वो अपडेट नहीं हुआ था, वो पहले वाला कैलेंडर वहाँ पे शायद शो हो रहा है, वो चीज़ मैं एक बार देख लूँगा। लेकिन इतना क्लियर है कि ट्वेंटी थ्री वाला एग्ज़ाम आपका ट्वेंटी थ्री में ही होगा और पूरा प्रोसेस उसका ट्वेंटी थ्री में ही ख़त्म हो जाएगा। इसलिए प्रिपरेशन को थोड़ा बनाते ठीक करते हुए चलना, मतलब आपका छोड़ना मत उस चीज़ को, है ना, उसको भी साथ में लेते हुए चलना। चलिए बाय, बाकी ऑल द बेस्ट सभी को, प्रिपरेशन करो स्किल टेस्ट की, और बाकी थोड़ा सा वेट करो, जिसको लगता है थोड़ा बहुत डाउट लगता है तो थोड़ा वेट करो आपका रिजल्ट का, लेकिन वेट के साथ साथ स्किल को कंटिन्यू करना है और इसके साथ मैनेज करना है आपका ट्वेंटी थ्री वाला एग्ज़ाम या फिर आपका जो भी अदर एग्ज़ाम रहता है, ठीक है। चलिए बाय बाय।